आप सब्सक्राइब करें अपनी किसी भी फाइल को वीडियो शुरू करने से पहले मेरे एक रिक्वेस्ट है यादि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लिजिए साथ में जो गंटी का इकनाय उसको भी दबाएं क्योंकि इससे आपको हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले लती रहेगी ज्यादा इन्फोर्मेशन के लिए मुझे आप इंस्टाग्राम पर भी फोलो कर सकते ह तो बिना टाइम वेस्ट के करते हैं वीडियो स्टाट चले ही शुरू करते हैं आज की ये वीडियो दोस्तो सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और दबाए नोटिफिकेशन बेल को ताकि आप जुड़े रहें सबसे पहले हमारी अपडेट्स के साथ दोस्तो जब भी हम कि पिडेफ फाइल मांगी जाती है या फिर फाइल को कम साइज में अपलोड करने के लिए काहा जाता है लेकिन आज कि इस वीडियो में हम आपको बताएंगे पीडेफ से किसी भी फाइल को इमेज में कैसे कन्वरट कर सकते हैं आप उसका इमेज भना सकते हैं दूस्तो सबसे PDF का फोटो बनाना है JPG बनाना है उस पर आपने क्लिक करना है करने के बाद उस PDF के सभी पेज ची हो जाएंगे आप देख सकते हैं इस PDF में एक ही पेज है उसके बाद आप नीचे की साइड देखेंगे दो अप्शन है आल पेज और स्लेक्ट पेज तो आपने स्लेक्ट पेज यदि आप सभी पेजों को स्लेक्ट करना चाते हैं तो आल पेज पर करेंगे तो हम यहां से स्लेक्ट पेज करेंगे और इसको स्लेक्ट कर लेंगे उसके बाद आपने स्लेक्ट पेज पर ही किलिक करना है उसके बाद यहां से पूछेगा कि आप इस फोटो की क्वालिटी कै यहां से आप इसको कम भी कर सकते हैं और हाई भी कर सकते हैं उसके बाद दोस्तों आप फॉर्मेट देखेंगे तो फॉर्मेट पर हम क्लिक करेंगे और यहां आप देख सकते हैं तीन ओप्शन है जेपीजी पीएंजी और वेब तो आप अपने मर्जी से बना सकते हैं बनाने के लिए आपने start पर click करना है जैसे आप start करेंगे तो आपका PDF का photo बनकर ready हो जाएगा इसको यहाँ पर click करेंगे और यहाँ से आप इसको open करके देख सकते हैं तो इस तरह से दोस्तों आप किसी भी PDF का image बना सकते हैं PDF का JPG बना सकते हैं आई होप के यह वीडियो आपको पसंद आई होगी पसंद आई है लाइक करना comment box में नाइस वीडियो ज़रूर लिखना इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ WhatsApp ग्रूप और Facebook पर share करें तो धन्यवाद दोस्तों मिलते हैं नेक्स टूडियो में तब तक के लिए बाई